नमस्कार, आज होली है, होली की बहुत बहुत शुब कामनाएं, गुड मॉर्निंग, आप जब कल्पना करेंगे, कि बच्चे चीख रहे होंगे, और रंग से, पिछकारियों से रंगा जा रहा होगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वारा है, कर्फियू लगा हुआ है, रंगों पे ताले बंदी कर दी गई है, और ये प्रशासन नहीं किया, करोना नहीं किया, और करोना नहीं इस लिए की है, कोविड नाइंटीन नहीं किया, आपनी जरूरतों पे ताले बंदी नहीं की है, अगर आप यह कर लेते तो पक्का ऐसा सिच्वेशन ऐसी नहीं आपाती, चलिए तो मैं बात करता हूँ, रात हम बात कर रहे थे, थेटर के बारे में, थेटर के प्रवाव पर, तो उसके पहले मैं आपको बता दू, मैंने यह वादा किया था कि थेटर जो है, उस बहुत होते हैं थेटर में, बहुत अच्छे अच्छे इंट्रोवाईजिशन होते हैं, इदर दो बच्चों के नाम का उलेख करना चाहूंगा, एक तो पुजा केवट का, जो बहुत विद्वता की हद तक विद्वान है, और यह इसलिए कहना पड़ाए कि उसकी एज उतन की होती है, उसने बहुत अच्छा काम किया है, और वो पहली बच्ची है, जिसने की, उसके बाद भी बच्ची है, जिसने पुजा के अलावा स्वाती दुबई भी ठीटर को बहुत अच्छी तरह से उसका उपर ही है, और यह दू बेटियों के अलावाद ठीटर में जो जिवर्जस चेंड यह आया है, उसमें नाटे लोक संस्ताकों लेख करना चाहूंगा, जिन्होंने डॉक्टर शिप्रा सुलेरे के बेंड बन गया है, उनका एक ग्रुप था बच्चियों का, उस ग्रुप के साथ में ठीटर को म्यूजिक पिट दिया, और यह म्यूजिक पिट ठीटर जो पर्टिकुलर नाटक था, जो भी होता था, उसके अनकूल होता था, इनका जो सबसे लोगपरी गीत नाटक था, वो था कबीर, सुबद्रा जी पर भी केंदरित, उनकी कवीताओं और उनके जीवन दर्शन पर आधारिद, इक नाटक उसमें भी उन्होंने सवर गीत का गायन किया, तो इस तरह से तीन यह मात्र शक्ति की प्रतिनेथित करने वाली, जो तातने उनका उलेग करता हूँ, करना चाहूँगा, जब बॉबी का भुपाल में वो हो रहा था, और यहां जवलपुर में भी उसका मंचन हो रहा था, तो मैंने देखा कि निर्देशन में सहाय के तोर पे एक बच्ची उभर के आई थी, आम तोर पे ऐसा होता नहीं है, वो मनीश जाते वारी, प्यार से मैं उसको टपू कहता हूँ, टपू क्यों कहता हूँ, उसको कहने की ज़रूरत नहीं है, बड़ी मज़ेदार बच्ची है, उसको मैंने लाइट में भी भाग लेते देखा कि लाइट किस तरह से पढ़नी चाहिए, क्या होना चाहिए, सब डिरेक कर और कभी जाके कुछ समाल लेती, तो यह वो दारन मैंने दिया, जो कि आपको बता रहा था ना, कि सरुपा जो वो होता है, परिवर्तन व्यक्तितों का, और बहुत पॉजिटिव हो जाते हैं बच्चे, तो उसका जीता जाकता उदारन है, चलिए तो हम बात करते कि यह इसक जाने कौन सी परिशितिया हैं कि यह रंग कर्म जो है, वो प्रतिबद हो गया है, और लालीमा के साथ प्रतिबद है, भारती रंग कर्म और खास तोर पे जबलपुर में भी, मैंने कभी भी बहुत गंभीर नाटक यहां पर बनते हुए नहीं देखे, हो सकता बाद में आग पाया हूं, लेकिन कोविट के पहले तक मैं नहीं आ पाया था, कई को सीधे सीधे आक्षे पाले नाटक हुआ करते थे, हाँ एक नाटक जो हम लोगों ने देखा है, वो बॉबी का जिक्र कर रहा हूं, जिसमें बच्चे के एका की पन पर बहुत अच्छे तरीके से उसमें श्रिया ने काम किया था, बॉबी का मुख्य रोल लिया था, मेरा भी एक गीत उसमें लिया था, खुदक्चे रहिया, हाँ, और उसको उसमें शामिल किया था, चिडिया बात करती है, और बहुत सारी चीचे, पोट्रेट भी लिया था, उसको, वो तो मेरा ही नाटक था, त तमीज नहीं है, मुझे जवरिया नाट लेखक बनाया गया, यह संजे गर्ग जी और सब की सब पूरी कहानी थी, उसी में मैं पिस्ता चला गया, हो गया काउ, कोई बात नहीं, तो मेरा एक मातर नाटक जो पोट्रेट है, वो मलचेद हुआ, बच्चों की एक्टिंग जो है, तो अपने आप में अट्रेक्शन का कारण ही होती है, तो चाइल्ड फियेटर यहां जवर्पुर में बहुत श्ट्रॉग है, लेकिन सामाने तोर पे कमिटेट है, और कमिटेट होना जरूरी नहीं है, किसी पर कीचल उचालने वाले नाटकों की आवसक्ता नहीं है, ऐसे थियेटर को करिए जिसे की, जिसे भारत की आत्मा कहा जा सके, भारत की आत्मा से निकली हुई अनुगूंज के रुप में समझा जा सके, सोना जा सके, लेकिन ऐसा नहीं है, समाने रूप से वही प्रताड़ना वही, यह समाज में सब जगे है, ऐसा भी नहीं है, कोविट काल के बाद देखिये, कोई भी ऐसा नाटक नहीं आया, कि कितनी करुणा भरी थी, लोगों के दिल में, उस समय किसी को यह नहीं था, कि सरकार नहीं यह नहीं किया, यह तो मैं देख रहा था कि, मेरे महले में अगर कोई डिलेवरी होती थी तो किस तरह से डिलेवरी होती थी किस तरह से लोगों ने काम किया उसको अब जरू किया मैंने ऐसा थेटर के रचना कारों ने भी किया होगा कहानियां बहुत सारी बिखरी पड़ी हैं उनको कोविट के बाद कोविट तो एक बहुत बड़ा डिजास्टर है हमारे जीवन का जिसके साक्षी हमें तो हम लोग उस पर भी काम कर सकते थे यो नहीं हो पाया है वो सकता है कुछ लोग घुप छुप तयारी में लगे हैं अच्छी बात है लिकिन केवल विद्रोही बनना केवल विद्रोह करना और केवल एक पक्ष को गाली देना या उसके बारे में अबशब्द कहना बला-ब खेटर का ह시सा केबल फूहडता नहीं होनी चाहिए हाथसे के नाम पर और व्यंग के नाम पर किसी की किसी की गरीमा को गिराने की कोशिस नहीं होनी चाहिए थेटर चुकिए आप भरतमुनी से लेकर आप तक जो भरतमुनी वाला जो एंजिन चल रहा है जिसके गाड़ी के डब्बे और उसमें जुड़ते जा रहे है आप देखे कितने सारे काली दास के नाटक हैं और भी नाटक हैं इन सारे नाटकों को देखे सेक्सपियर के नाटक उसमें भी काम हो रहा है खासा काम हो रहा है उत्ते पर देश में बनारस में उसमें काफी अच्छा काम हुआ है काली दास के नाटक पर अच्छा काम हुआ है सेक्सपियर पर भी हुआ है तो क्यों नहीं भारत का काली दास क्यों यूरोप का सेक्सपियर मैं प्रतित्वंदी तब पैदा नहीं करना चाह रहा हूं, मैं आपके intellectual होने के level को चुनोती देना चाहता हूं, बुरा जरूर लगेगा, सोचते होंगे कि इस तरह की बातें क्यों कर रहा हूं, इस तरह की बातें इसलिए कर रहा हूं, कि बहुत सारे character यहां बिखरे पड़े हैं, रानी दुर्गावती का इक चरित्र है, जिसने मुगले आजम जो है, छमा करेंगे, मुगले आजम नहीं कहेंगे, शेहन साहर अकबर को चुनोती दी थी, उनके बारे में इस बात क्यों नहीं होनी चाहिए, उनके उपर कोई ठीटर क्यों नहीं होना चाहिए, और वो करके दिखाया जबरपूर में विविचनाने किया और उसकी भविता देखते बनती है, उसे और लोगों को आगे बढ़ाना भी चाहिए, मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि यहां पर अध्यात्म से उत्परोथ फ्येटर नहीं है, जहां तक मेरी जानकारी में विविचना रंगमंडल ने अध्यात्मिक नाटक भी किया है, जैन धर्म पर और उनके जो गुरुदेव हैं उनके चरित्रों पर भी बात किया है, उसे सामने निकादा है, तो मैं आपसे ही कहना चाह रहा हूँ कि इसकी पुर्णरावरती बार-बार होना चाहेँगी। जब शिवाजी का थेटर जवर्पुर में हुआ, शिवाजी पर महराष्ट का जो थेटर का अल्टीमेट स्टेटस आप देखिए, बहुत जबरजस्त नाटक था, जिसका एक्च्छल में जो प्रापर्टीज थी, उसको बनाने में ही महिनों लग गए थे। उस समय डिश्टल यूग भी नहीं था और रात में वो नाटक हुआ करता था, बहुत अच्छे तरीके से रुटता था। रुटक्रश्ट तरीके से होता था। उसे जबरपुर ने देखा, संसकारधानी ने देखा, संसकारधानी कीमत करती है कलाकारों की। उनके बारे में सोचती है, उन गंधरों के बारे में सोचती है। तो यह था कि आप कमिटमेंट ना रखें। लिखक के रुप में आप कमिटेड ना रहें किसी कमिटमेंट करें लेकिन कमिटेड ना रहें किसी एक पक्ष के लिए। मानोता के हित्मे बहुत जरूरी है तो आप इस तरह का काम कर सकते हैं जो रंकर्मी हैं उनके पास में बहुत सारा स्पेस है करने के लिए लिए आपको कैसा लगा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा और नहीं लगा तो नीचे लिग दीजे ना आपके फूलों से भी प्यार आपके कांटों से भी प्यार आपकी नसीहतों से भी प्यार आपको नमन नमस्ते जय हिंग जय भारत वंदे मातरों